तो दोस्तों, आज अगस्त की सत्रह तारीख है और आज का जो ये छोटा सा वीडियो है, ये एक हार्डी प्लांट पर है, पेरेनियल प्लांट पर है और ऐसा पौधा जो लगभग कह लीजिए सारा साल फूल देता है। परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट आप कह सकते हैं। बहुत से कमेंट्स रहते हैं कि कुछ परमानेंट हार्डी फ्लावरिंग प्लांट बताइए जो बारह महीने फूल दें। तो अगर बात करूं, ऐसा सही बताऊं तो कोई भी पौधा नहीं रहता जो बारह महीने फूल दे सके। एक्चुअल में जहां पर भी क्लाइमेट जो है वो चेंज होता रहता है, वहां पर ख़ास तौर पर इंडियन वेदर के अकॉर्डिंग जो क्लाइमेट जो है वो सर्दी से गर्मी, गर्मी से सर्दी चेंज होता है, तो वहाँ पर बारह महीने जो पौधे हैं वो फूल नहीं दे पाते। लेकिन अगर आप किसी स्टेबल क्लाइमेट से हैं जहाँ पर सारा साल भर या तो मॉडरेट टेम्परेचर रहता है या गर्मी रहती है या फिर सर्दी रहती है, तो कुछ एक ऐसे प्लांट्स रहते हैं जो लगभग कह लीजिए कुछ कुछ रेस्ट के बाद जो है वो बारह महीने फूल देते रहते हैं। तो दोस्तों, आज की जो ये वीडियो है ये मेरे इस बहुत ही खूबसूरत से, इसको आप Gorichori का पौधा, आम भाषा में तो Gorichori के पौधे से नाम से जाना जाता है, इसको टिकोमा का प्लांट बोलते हैं, tecoma stans बोलते हैं, या फिर इस पौधे को yellowbells बोलते हैं। yellowbells बोलने का रीज़न रहता है इसको घंटी फूल बोला जाता है, क्योंकि इसके जो फ्लावर है कुछ इस तरह से देखिए घंटी की तरह आकार में रहते हैं और गुच्छे में फूल देता है ये पौधा। अब जो खास बात है इस प्लांट में वो ये कि ये जो वैरायटी आपके साथ शेयर कर रहा हूँ दोस्तों, ये गमले के लिए परफेक्ट वैरायटी है। ये जो आप देख रहे हैं ये मेरा गमले में लगा हुआ पौधा है। अक्सर ये जो पौधे आपको रोड साइड लगे हुए दिखाई देते हैं, तो रोड साइड जब ये पौधे आपको दिखाई देते हैं वो बड़े-बड़े पेड़ में कन्वर्ट हो जाते हैं। लेकिन अगर जब आप उन वैरायटीज़ को गमले में ग्रो करते हैं तो वो वैरायटीज़ जो है वो गमले में अच्छे से फ्लावरिंग नहीं कर पाती, वो बहुत जल्दी से रूट बाउंड होती है क्योंकि वो पेड़ वाली वैरायटीज़ रहती हैं। लेकिन गमले के लिए कौन सी वैरायटी परफेक्ट रहती है, ये देखिए, ये इसकी ड्वार्फ वाली वैरायटी है या हाइब्रिड वैरायटी आप कह लीजिए। इसमें जो लीफ का साइज़ है ये बहुत छोटा साइज़ है, जो मेन पहचान रहती है वो लीफ का साइज़ है वो बहुत छोटा रहता है। हालांकि कह सकता हूँ कोई फ्लावर का भी जो साइज़ है वो छोटा रहता है, फ्लावर का जो साइज़ बड़ी वैरायटी में रहता है वो थोड़ा बड़ा रहता है, लेकिन इसमें छोटा रहता है। लेकिन जो मेरी तरह गार्डनर्स हैं जिनके पास गमले में ही जगह रहती है और ज़मीन में जगह नहीं रहती, तो वो साल भर अगर किसी पौधे से फूल चाहते हैं, अगर आपके वहाँ पर गर्म क्लाइमेट है तो ये वैरायटी बहुत ही खास है। हालांकि ये बारह महीने तो फूल नहीं देगी, फिर भी कुछ कुछ समय के गैप में रुक कर एक बार फ्लावरिंग करने के बाद फिर कुछ रेस्ट लेगी, फिर दोबारा से जो फ्लावरिंग है वो स्टार्ट कर देगी। ये जो पौधे रहते हैं दोस्तों, ये अगर लोकेशन की बात करूं तो पूरी धूप पसंद पौधे रहते हैं। ऐसी जगह पर प्लेस करना जहां पर कम से कम भी हाफ डे और मैक्सिमम जो है वो सनलाइट फुल डे की अगर सनलाइट मिल सके तो वहाँ पर इन पौधों को प्लेस कीजिएगा। सनलाइट इनके लिए बहुत जो बढ़िया जो रहता है कि उसके बिना जो ये पौधे हैं वो फ्लावरिंग नहीं कर पाते। अगर आप इनको शेड में या सेमी शेड में प्लेस कीजिएगा तो आप नोटिस कीजिएगा इनमें जो फ्लावरिंग है वो बहुत कम रहेगी।
अगली बात आती है दोस्तों मिट्टी की, तो सभी पौधों की तरह इसको भी जो मिट्टी है वो वेल ड्रेन्ड चाहिए होती है। हालांकि जब मैं इस पौधे को लेकर आया था, ये देखिए लाल मिट्टी में लगा हुआ पौधा था, तो मैंने इसको सेम हाफ जो सॉइल है वो रिमूव की, कुछ सॉइल नहीं ऐड की, तो उसके बाद इसको रिपोर्ट कर दिया। ये पौधा बहुत कोई महंगा नहीं था, मुझे केवल यहाँ पर सेवेंटी रुपीज़ में, सत्तर रुपये में ये पौधा जो है वो मिला। एक जो प्रॉब्लम इस तरह के पौधों में आती है वो आती है कभी कभार इनकी जो लीव्स हैं वो येलो होने लगती हैं। इसका एक बड़ा रीज़न रहता है पौधे में ओवर वाटरिंग होना। अगर आप पौधे को ज़्यादा पानी देंगे, क्योंकि इस समय बरसात का मौसम है, कुछ बारिश का पानी मिल जाता है, कुछ वैसे मैं पौधे को पानी दे देता हूँ, तो उस वजह से कई बार पौधे में जो है वो ओवर वाटरिंग हो जाती है। इसी वजह से इन पौधों की जो नीचे की लीव्स हैं आपको कई बार येलो होती हुई दिखाई देंगी। अब बात करते हैं दोस्तों इनका कटिंग प्रूनिंग का सीज़न कौन सा रहता है। हालांकि ये पौधे कटिंग से ग्रो भी कर जाते हैं, लेकिन कटिंग प्रूनिंग का जो सही सीज़न रहता है, देखिए जैसे अभी मेरे इस पौधे की जो ग्रोथ है वो थोड़ी ज़्यादा निकल कर आई है, तो इसकी मैं बहुत जल्द इस सीज़न के एंड में, मतलब जब हमारे यहाँ पर सर्दी पड़ना शुरुआत होगी उस समय पर मैं इस पौधे की जो प्रूनिंग है, जो कटाई छटाई है वो कर दूंगा लगभग अक्टूबर के मिड के बाद। तो एक बार इसको हार्ड प्रून कर दिया जाएगा। ये पौधे ऐसे रहते हैं, इनको हार्ड प्रूनिंग पसंद रहती है, तो इनको गमले के अकॉर्डिंग भी एक बार आप हार्ड प्रून कर दीजिए। और या फिर आप इसको जो है वो फरवरी के मिड के बाद जब गर्मी की शुरुआत होने लगे, फरवरी के एंड में या मार्च के स्टार्टिंग में, जैसे भी आपके वहाँ पर टेम्परेचर है, तो उस अकॉर्डिंग इस पौधे की जो है वो कटिंग कीजिएगा। उस फरवरी मार्च के मौसम में या फिर लगा लीजिए कि बरसात के मौसम, ये जो दो मौसम है इन पौधों की कटिंग को ग्रो करने के लिए भी बहुत सही रहते हैं। तो इन दोनों मौसम में आप इन पौधों की जो सेमी हार्डवुड कटिंग है, जो इस तरह से थोड़ी ग्रीनिश रहती है, थोड़ी ब्राउनिश रहती है, इस तरह से सेमी हार्डवुड जो कटिंग रहती है, इनका रिजल्ट बहुत अच्छा मिलता है। हालांकि ये भी जो प्लांट है ये एयर लेयरिंग या कटिंग से रेडी किया गया प्लांट है। इसकी देखिए थोड़ी थिक कटिंग है वो ग्रो की गई है, तो आप अगर पुराने गार्डनर हैं तो आप इसकी थिक कटिंग भी बहुत ईजिली ग्रो कर जाएंगे। और लास्ट में बात करूं दोस्तों फर्टिलाइज़र की, तो आप इन पौधों को फॉस्फोरस रिच जो फर्टिलाइज़र है वो फीड कीजिए, उससे पौधे अच्छे से ग्रो करते हैं। फॉस्फोरस में बहुत सी चीज़ें रहती हैं, चाहे आप इसको बनाना पील दीजिए, फॉस्फोरस और पोटेशियम रिच रहता है, चाहे आप इसको ऑनियन पील दीजिए, लिक्विड दीजिए, चाहे ड्राई फॉर्म में दे दीजिए, या फिर आप इन पौधों को बोन मिल फीड कीजिए। उसके अलावा आप इन पौधों को डीएपी, एसएसपी या रॉक फॉस्फेट या फिर आपके पास स्टोन डस्ट, ऐसे जो भी फॉस्फोरस रिच जो फर्टिलाइज़र रहते हैं वो कोई भी आपके पास फर्टिलाइज़र रहे, या फिर आप ऑर्गेनिक में प्रोम फर्टिलाइज़र का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। प्रोम भी फॉस्फोरस रिच जो ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र रहता है वो बहुत ईजिली सीड शॉप पर अवेलेबल रहता है। तो एक से दो महीने में केवल एक बार इस तरह से जो फॉस्फोरस रिच फर्टिलाइज़र है इनकी मिट्टी में ऐड कर दीजिए। इसके अलावा ये पौधे आपसे कुछ भी डिमांड नहीं करते। तो बस दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। ये थी इस पौधे की कंप्लीट केयर जो आपके साथ शेयर की। जल्द ही मिलते हैं किसी और नए टॉपिक के साथ, किसी और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, happy gardening, take care.